नमस्कार दोस्तों, मैं स्वागत कर रही हूँ आपका आपके अपने चानल इंडियन हेल्थ टिप्स फर यू में अगर आप जॉब करते हैं, मतलब डेस्क जॉब या पूरा दिन भर आपका कम्प्यूटर के सामने ही निकलता है तो वेट गेन होना आमसी बात है आज की दुनिया में इतना ज्यादा कॉंप्यूटर के सामने बैठे बैठे हम मोटे हो जाते हैं तो दोस्तों, आज के इस पैकेज में हम आपको कुछ ऐसे इसी तरीके बताएंगे जिनसे आप अपनी जॉब भी अच्छे से कर सकते हैं और आप अपना फैट भी कम कर सकते हैं सबसे पहली बात, आपको ये द्रिल निश्चे करना होगा कि आपको अपनी जॉब के साथ-साथ अपनी हेल्थ पर भी ध्यान देना है हेल्दी रहने के लिए हेल्दी डाइट ले डाइट बहुत मैटर करती है आप किस तरह की डाइट ले रहे हैं वो आपको देख कर ही पता लग जाएगा अगर आप मोटे या थुल्थुले हैं तो इसका मतलब है कि आप ज्यादा स्पाइसी फूट या जंक फूट खाने के शौकीन है ऐसे में ऑफिस में बैठे बैठे काम करकर आप मोटापे को और भी ज्यादा इन्वाइट कर रहे हैं अपनी डाइट में ग्रीन वेजिटेबल्स और फूट्स लें जितना हो सके उतना ज्यादा पानी पिएं किसी भी तरह के नशे से दूर रहें आजकल स्मोकिंग, ड्रिंकिंग या और किसी तरह का नशा एक तरह से फैशन ट्रेंड बाना जाता है लेकिन अगर आप लॉंग टर्म में ध्यान दे तो किसी भी तरह का नशा आपकी बोडी को रत्ती भर भी फायदा नहीं देता बलकि नुकसान ही देता है तो इन सब चीजों से धूर रहें आलसी ना बने आलस ज्यादा तर उन्हीं लोगों को आता है जो थोड़े मोटे होते हैं और आप मोटे तो नहीं रहना चाते तो इसलिए जितना ज्यादा हो सके आक्टिव हो जाएए अगर आप अपनी मॉर्निंग की स्टार्ट एक हेल्दी ब्रेक्फ़स्ट के साथ करें तो आपका पूरा दिन तरो ताजा जाता है और दोस्तों सबसे बड़ी गलती हम लोग क्या करते हैं कि जल्दी जल्दी ऑफिस भागने की चकर में हम ब्रेक्फ़स्ट करना भूल ही जाते हैं ये सुनने में तो छोटी सी बात लगती होगी लेकिन देखा जाए तो बहुत बड़ी गलती है हेल्दी ब्रेक्फ़स्ट करने से आपको दिन भर में भूख कम लगती है और आप चटपटी चीजों की तरफ कम भागते हैं इसके बाद बारी आती है हेल्दी लंच की अगर आप अपने वेट को कंट्रोल में रखना चाहते हैं और बैठे बैठे मोटे नहीं होना चाहते तो एक छोटी से आदत डाल लीजिए कि अपना लंच घर से लेकर आईए और हेल्दी लंच खाने की आदत डाल लीजिए मसालेदार चीजों को अवाइट करना भी बहुत जरूरी है मसालेदार चीजों में कैलोरीज, फाट्स और कार्बो हाइडरिट्स होते हैं जो आपको इजीली मोटा कर सकते हैं ओफिस की कैंटीन से समोसे और कचोडी खाना बंद कर दीजिए अब बात करते हैं स्नाक्स की सुभा से लेके शान तक जब डेस्क पर ऑफिस में ही सारा दिन बिताना पड़ता है तो ब्रेक्फिस्ट और लंज के बीच में भी हमें छोटी मोटी भूख लगी जाती है तो ऐसे में चिप्स और कोल ड्रिंक्स पीना बंद कर दीजिए स्नाक्स के रूप में आप फ्रूट्स, ड्राइ फ्रूट्स, मिल्क शेक या जूसिस भी पी सकते हैं ये सब आपको बहुत फ्रेश फीलिंग देंगे और सबसे इंपोर्टन बात ज्यादा से ज्यादा पानी पीजिए ज्यादा तर जब हम लोग काम में बिजी होते हैं तो हम पानी की जगा कोल ड्रिंक पीना पसंद करते हैं अगर आप मोटापे को अवोइड करना चाहते हैं तो पानी पीना स्टार्ट कर दें कम से कम एक दिन में आठ से दस ग्लासस पानी पीना बहुत ज़रूरी है इससे आपके एक और छोटी सी हेल्प हो जाएगी आप जितना ज्यादा पानी पीएंगे उतना ज्यादा आपको टॉयलिट के चक्कर लगाने पड़ेंगे जिससे आपके बिजी ऑफिस शेडूल में छोटी छोटी वाक भी हो जाएगी आजकल वैसे अपने इंप्लॉईस को हेल्दी रखने के लिए कई ऑफिसे ने अपने ऑफिस में ही जिम खोल रखे हैं तो अगर आपके पास ये फैसिलिटी अवेलेबल हैं तो आफिस का जिम जरूर जॉइन करें वरना आफिस आर्ज के बाद भी आप जिम जॉइन कर सकते हैं अगर आप डेस्क जॉब पर हैं तो आप छोटी मुटी और भी दो चार बातों का ध्यान रख सकते हैं जैसे हर एक घंटे में उठकर थोड़ी देर के लिए टह लें या अगर पॉसिबल हो तो जितना हो सके खड़े होकर काम करें इन सबसे भी बैठे बैठे तोंद बढ़ने के चांसिस कम हो जाते हैं तो हमारी इन टिप्स को ज़रूर ट्राइ कीजिएगा अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो लाइक, कॉमेंट और शेर जरूर करें